अब बढ़ते हैं खबरों की ओर। कर्नाटक में 10 मई को विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसे लेकर आज कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। कांग्रेस सरकार बनने पर बजरंग दल जैसे संगठनों को बैन करने की बात कर रही है। वहीं पार्टी ने पीएफआई का जिक्र करते हुए कहा कि धर्म के नाम पर नफरत फैलाने वालों को खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। कांग्रेस ने हर परिवार को 200 यूनिट मुफ्त बिजली, परिवार की प्रत्येक महिला मुखिया को हर महीने 2000 रुपए देने की भी घोषणा की है।